हेलो स्टूडेंट्स, जैसा कि आप लोगों को पता है कि सीबीएसई ने अपने जो सैंपल पेपर है वो अपने रिलीज़ कर दिए, ठीक है। तो जो सैंपल पेपर है उसके बारे में अपन थोड़ा सा डिस्कशन करने वाला है कि कैसा पेपर है, क्या मार्किंग उन्होंने दी है, कितने सेक्शन दिए पेपर में, कितने कितने मार्क्स के क्वेश्चन है, और इवन जो क्वेश्चंस हैं उनके आपको सॉल्यूशन भी दिए गए हैं, है ना। तो अपन क्या करेंगे, उनके पीछे कॉन्सेप्ट कौन से हैं, कौन से चैप्टर से क्या क्या क्वेश्चन आए हुए, वो अपन सब मैं डिस्कस करने वाला हूँ आपके साथ, ठीक है डियर। चलो तो देखो, सबसे पहले आपके लिए कि ये सैंपल पेपर आपको मिलेगा कैसे। आप सिंपल सा ये डालोगे गूगल पे, गूगल बाबा पे CBSE SAMPLE PAPER 2020-23 CLASS 10, तो ये जो पहली साइट आ रही है यही आपके सैंपल पेपर है। जो जो सब्जेक्ट्स की है वो होगी, मैथ्स की अपनी दो है, बेसिक और स्टैंडर्ड। यहाँ क्वेश्चन पेपर है, यहाँ पे मार्किंग स्कीम है, तो मार्किंग स्कीम में इसके सॉल्यूशन दिए हुए, आंसर की दी हुई है, है ना। जैसे बड़े क्वेश्चन है तो उनका प्रॉपर सॉल्यूशन दिया हुआ है, बाकी आंसर्स दिए हुए वन लाइन के क्वेश्चन हैं, ठीक है। चलो अब देखो ये पेपर है। अब पेपर के बारे में अपन थोड़ा सा देख लेते हैं कि पेपर के है क्या गया। थ्री आवर्स का पेपर दिया है इन्होंने, ठीक है, जिसमें आपके एटी मार्क्स के क्वेश्चन है, ठीक है। फाइव सेक्शन दिए हुए हैं ए से लेके ई तक, ठीक है। ए सेक्शन में आपके ट्वेंटी एमसीक्यूज हैं जो एक मार्क्स के हैं। बी सेक्शन में आपके फाइव क्वेश्चन है जो हर एक क्वेश्चन दो मार्क्स का है। देन आपका सेक्शन सी में सिक्स क्वेश्चन है कैरिंग थ्री मार्क्स। डी में है फोर क्वेश्चन फाइव मार्क्स। और ई, ई सेक्शन में case based integrated unit of the assignment, मतलब केस बेस्ड स्टडी क्वेश्चन हो गए, है ना। तो ये क्या है, इसके अलग सब टॉपिक मतलब क्वेश्चन के और पार्ट बने हुए जो एक, एक और दो मार्क्स के, ठीक है। सभी क्वेश्चन करने कंपलसरी है। इंटरनल चॉइस इन मतलब फाइव मार्क्स के दो क्वेश्चन में इंटरनल चॉइस है, टू क्वेश्चन ऑफ थ्री मार्क्स, और ये सब दिया हुआ है, ठीक है। और उन्होंने और कहीं दिया है पाई की वैल्यू रिक्वायर रही थी तो ट्वेंटी टू बाई सेवन लेना है। तो ये आपके क्वेश्चंस दे रखे हैं, है ना। ये देखो टेन एम सी क्यूज है आपके, ठीक है। सो टेन नहीं, सॉरी ट्वेंटी एम सी क्यूज है, है ना। चलो अच्छा, असर्शन रीजन के भी क्वेश्चन दिए इन्होंने, ठीक है। ये एक नया है, असर्शन रीजन टाइप के भी क्वेश्चन दिए हुए हैं। ये एक नया कॉन्सेप्ट इन्होंने डाले हैं। क्वेश्चंस कितने क्वेश्चन दिए, दो क्वेश्चन दिए जो कि आज तक नहीं पूछे जाते थे। असर्शन रीजन के क्वेश्चन आपको दिए गए। ये एक नई इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है इस पेपर के थ्रू। क्लियर डियर? चलो उसके बाद आप देखोगे सेक्शन बी में सिंपल क्वेश्चन दे रखे हैं, ठीक है। देन सेक्शन ई में आपके, अ, स्टडी बेस्ड क्वेश्चन हो गए, केस स्टडी बेस्ड, ठीक है। तो इन सब क्वेश्चन को अपन एक एक करके देखने की ट्राई करते हैं कि इसमें क्या-क्या गिवन है और कैसे इन क्वेश्चंस को अपन सॉल्व कर सकते हैं, कौन-कौन से चैप्टर से ये क्वेश्चन आए हुए हैं। क्लियर डियर? अब देखो अपन क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अपन एमसीक्यू की तरफ जाएंगे, ठीक है। पहला क्वेश्चन, ये एमसीक्यू जितने भी हैं वो वन मार्क्स के क्वेश्चन है, ठीक है। सिंपल सा क्वेश्चन है। इसमें क्या गया गया है कि ए बी दो पॉजिटिव इंटीजर है, पी और क्यू प्राइम फैक्टराइजेशन कर रखा है, प्राइम फैक्टर है या प्राइम नंबर बोल सकते हो, ठीक है। एच सी एफ और एल सी एम ये दिया हुआ है, तो m plus n into r plus s हो गया। थोड़ा सा अलग क्वेश्चन है, ठीक है, आपका रियल नंबर से रिलेटेड क्वेश्चन है। कुछ अलग क्वेश्चन होगा तो मैं खुद सॉल्व करूंगा, अदरवाइज मैं क्वेश्चंस को आपको हिंट दे दूंगा कि आप ऐसे सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। अलग कुछ ऐसा खास है नहीं, ठीक है। इनका देखो एलसीएम निकालोगे, एलसीएम क्या होता है ना, एलसीएम निकालोगे, सपोज आप एलसीएम निकालते हो तो एलसीएम क्या होता है, दोनों में जो भी फैक्टर है कॉमन फैक्टर उसके हाईएस्ट पावर ले लो, बाकी बचे हुए। तो यहाँ पे दोनों में देखोगे पी की हाईएस्ट पावर थ्री है, क्यू की हाईएस्ट पावर फोर है, तो ये इसका एलसीएम हो गया। एचसीएफ निकालोगे तो लोएस्ट पावर लेते तो पी की पावर टू हो जाएगा और क्यू की पावर थ्री हो जाएगा। बस आसान सा हो गया। ये आपका एम हो गया, ये आपका एन हो गया, ये आर हो गया, ये एस हो गया। वैल्यू पुट करो और आंसर निकाल दो, फालतू सा सिंपल क्वेश्चन, ठीक है। चलो नेक्स्ट वन देखते हैं। इसमें क्या बोला है, P is a prime number, the quadratic equation is roots as a factor of P, है ना, मतलब जिसके रूट्स P के फैक्टर होने चाहिए। तो मतलब डियर इसके दो रूट्स होने चाहिए, एक तो P और एक वन। P के फैक्टर दो ही होंगे, कोई प्राइम नंबर है तो उसको फैक्टर P और वन ही हो गए, है ना। तो मतलब दो रूट होने चाहिए P और वन। तो अल्फा प्लस बीटा क्या होना चाहिए, P प्लस वन होना चाहिए, और अल्फा इंटू बीटा क्या होना चाहिए, P होना चाहिए, है ना। सम ऑफ रूट्स सी होना चाहिए, प्रोडक्ट ऑफ रूट्स। ऐसा ऑप्शन देखते हैं तो ऑप्शन बी में ये बात बन रही है, तो ये ऑप्शन बी आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगेन सिंपल सा क्वेश्चन है। Alpha and beta is the zeros of this, then alpha plus beta equal to alpha and beta, है ना। तो पी बताओ, सिंपल सी बात है, अल्फा प्लस बीटा आप निकाल दो वहां से, तो माइनस बी बाई यानी माइनस टू बाई पी हो जाएगा। अल्फा इंटू बीटा क्या आ जाएगा आपका, थ्री पी बाई पी हो जाएगा, यानी थ्री है। बस अब पुट कर दो, अल्फा प्लस बीटा की जगह two by P equal to three, तो minus plus two by three हो जाएगा, तो ऑप्शन ए कर बी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगेन ये आपका क्वेश्चन हो गया पॉलिनोमियल से था, ठीक है। प्रीवियस वाला क्वेश्चन क्वाड्रेटिक इक्वेशन से था, ठीक है, और उससे पहले वाला रियल नंबर से था ही। अगला question, अगला क्वेश्चन आपका है linear equation in two variable, ठीक है, linear equation in two variable का क्वेश्चन है। इसमें बोला इनकंसिस्टेंट, इनकंसिस्टेंस का मतलब ये होता है जिसके सॉल्यूशन नहीं हो, ठीक है। कंसिस्टेंस का मतलब होता है सॉल्यूशन होना चाहिए, इनकंसिस्टेंट का मतलब जिसका सॉल्यूशन नहीं होना चाहिए। तो वो क्या होता है, A one by A two is equal to B one by B two is not equal to C one by C two, ऐसा होना चाहिए। मतलब आपका इनकंसिस्टेंट का मतलब हो गया नो सॉल्यूशन, ठीक है। इनफाइनाइट सॉल्यूशन और यूनिक सॉल्यूशन दोनों ही कंसिस्टेंट में आते हैं। तो ये क्या हो गया, देखो three upon two K minus one equal to B one A क्या है, one upon K minus one is not equal to K minus one upon two K minus, ये नहीं होना चाहिए, ठीक है। ये दोनों इक्वल करोगे थ्री के माइनस थ्री हो जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे ये बनेगा टू के माइनस वन, तो ये हो जाएगा के इक्वल टू टू, तो के इक्वल टू टू आ जाएगा। अब यहाँ के इक्वल टू टू पुट करोगे, यहाँ टू पुट करोगे तो वन बनेगा, और यहाँ पुट करोगे के इक्वल टू टू तो नीचे बनेगा फाइव, ऊपर बनेगा वन, तो वन बाई फाइव, तो इक्वल नहीं हो रहा है, ठीक है। तो ये करेक्ट, ये ये दोनों इक्वल नहीं होगा के की वैल्यू टू के लिए, ठीक है। तो वो क्रॉस वेरीफाई करने की ज़रूरत है, तो वो आपने ज़रूरत यहाँ पे फुलफिल कर दी। यहाँ अपन ने चेक करना है के इक्वल टू टू पुट करना है, ये दोनों इक्वल तो नहीं हो रहे क्या, है ना, ऐसा है, ठीक है। जनरली इफ दिया हुआ है आंसर के की एक वैल्यू आई तो इक्वल नहीं होगा। The vertices of parallelogram PQR in order, this is in the coordinate of first quadrant. ये आपका कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का है, अच्छा क्वेश्चन है। अ, आपके कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री की लास्ट एक्सरसाइज में दिया हुआ भी है इस टाइप का क्वेश्चन। क्या बोला, एक पैरेललोग्राम के चारों कॉन्टेक्स्ट, अ, वर्टेक्स दे रखे हैं, क्या दे रखे हैं, थ्री कॉमा फोर ऑर्डर में ही दे रखे हैं, ठीक है, minus two comma three, minus three comma two, minus two, और इसके पी क्यू आर और एस, इसके आपको कोऑर्डिनेट पूछे पूछे। अब आपको पता होना चाहिए कि पैरेललोग्राम में इसका और ये डायगोनल दोनों ही बाइसेक्ट करते हैं, मतलब ये क्या है, इन दोनों का मिड पॉइंट है। तो क्या करो, इन दोनों का मिड पॉइंट ये निकाल सकते हो। कैसे निकालोगे, minus three minus plus three minus three upon two यानी जीरो, ये four minus two upon two यानी वन, तो ये जीरो कॉमा वन हो गए इसके कोऑर्डिनेट। अब इन दोनों के मिड पॉइंट भी ये होना चाहिए, इसको क्या मान लो, एक्स वाई मान लो। अब देखो x minus two upon two equal to zero होना चाहिए, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, टू आ जाएगी। Similarly y plus three upon two equal to one होना चाहिए, तो y की वैल्यू कितनी आ जाएगी, माइनस का वन आ जाएगी, ठीक है। तो ऐसे आप निकाल दो, ठीक है, मतलब यही पॉइंट यूज़ करना, अदरवाइज आप डिस्टेंस निकालने बैठोगे तो बहुत ज़्यादा आपका टाइम कंज्यूम हो जाएगा और बहुत कॉम्प्लिकेटेड भी बनता जाएगा।
अगला क्वेश्चन आपका सिमिलर ट्राइंगल से है, क्या बोला है, ए बी सी और P Q R triangle, altitude ये दिया हुआ है, रिस्पेक्टिव ए बी स्क्वायर है, ठीक है। A B by P Q निकाल सकते हो आप टू बाई थ्री, ठीक है। अब देखो जो दो सिमिलर ट्राइंगल होते हैं ये आपको पता होगा कि साइड का रेशियो उनके एल्टीट्यूड के रेशियो के भी इक्वल होता है, तो एल्टीट्यूड का रेशियो भी करस्पॉन्डिंग यही होगा, A M by P N भी यही रेशियो होने वाला है टू बाई थ्री, ठीक है। तो इफ़ आपने ये नहीं पढ़ा है तो हमारे चैनल पे कंप्लीट प्लेलिस्ट के हिसाब से आपको लेक्चर डले हुए, वहाँ विजिट करिए, वहाँ से आप स्टडी करिए, आपको प्रॉपर आपको पढ़ाया हुआ जैसा आपको क्लास में पढ़ाया जाता है। ट्रिग्नोमेट्री का क्वेश्चन क्या है, ये दोनों बोला है एक्स इंटू दिस, अरे वैल्यू पुट करनी है बस, वैल्यू पुट करके एक्स की वैल्यू निकालनी है। एक्स की वैल्यू निकालोगे तो वो कुछ फॉर्म में आएगी। सपोज मैं निकाल देता हूँ, टेन सिक्सटी होता है रूट थ्री, कॉस सिक्सटी होता है root one by two, sine sixty होता है root two by three, cot sixty होता है वन बाई रूट थ्री। तो ये रूट थ्री तो रूट थ्री कट गया, टू टू कट गया, तो एक्स इक्वल टू आया वन बाई रूट थ्री, और x equal to one by root three की वैल्यू किसकी है, टेन थर्टी की है। मतलब आपको एक्स निकालना है, फिर उसको वापस एंगल में कन्वर्ट करना है कि कौन से की वैल्यू वन बाई रूट थ्री होगी, ठीक है। अगला क्वेश्चन अगेन ट्रिग्नोमेट्री का है। अपने को बोला गया है sine tan theta plus cot theta की वैल्यू निकालनी, तो यहाँ से आप वैल्यू पुट कर सकते हो sine theta upon cos theta plus cos theta upon sine theta, ठीक है। अब यहाँ पे आप एलसीएम लोगे तो यहाँ आएगा साइन इंटू कॉस, ऊपर आएगा sine square plus cos square. Sine square plus cos square तो वन हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, नीचे बचा साइन इंटू कॉस, तो साइन इंटू कॉस निकालना है। अब दो जो पहली इक्वेशन गिवन है sine plus cos equal to root two, इसका स्क्वायर कर दो तो sine square plus cos square plus two sine into cos equal to two हो जाएगा। ये वन होगा तो two sine into cos equal to one बन जाएगा, तो sine into cos equal to two होगा, और टू पुट करो, अब one by two, sorry one by two होगा, वन बाई टू आप यहाँ पुट करोगे तो टू ऊपर चला जाएगा, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। आसान सा क्वेश्चन है, थोड़ा सा हट के अलग क्वेश्चन देने की ट्राई करी है इन्होंने इस सैंपल पेपर में ये क्वेश्चन। ये अगेन मेरे को सिमिलर ट्रायंगल का ही लग रहा है। D is parallel to B C, A equal to A unit, अच्छा E C equal to B, D equal to X, B C equal to Y, ठीक है। फॉलोइंग इज ट्रू, एक्स की वैल्यू बतानी इस टर्म में, सिंपल सी बात है, आपको ये छोटा वाला ट्रायंगल और बड़ा वाला ट्रायंगल सिमिलर है, दोनों को सिमिलर कर दो तो A by A plus B equal to X by Y हो जाएगा, तो वहाँ से आप एक्स निकाल, वाई निकालोगे तो एक्स की टर्म में मिल जाएगा, एक्स निकालोगे तो वाई की टर्म में मिल जाएगा, तो वहाँ से आपका आसानी से बन जाएगा, ठीक है। ये छोटा वाला ट्रायंगल और बड़ा वाला ट्रायंगल सिमिलर है, वहाँ से आपको सॉल्यूशन मिल जाएगा। ट्रेपेजियम ए बी सी डी, ये दोनों पैरेलल है, A D equal to four दे रखा है, if diagonal, diagonal intersect at O, ठीक है, O A by O C equal to O B by O D दे रखा है, अच्छा O A by O C equal to O D by O B equal to two one ratio two. Simple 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 question. देखो इस साइड, ये साइड और इस साइड का रेशियो दे रखा है, कितना दे रखा है, वन रेशियो टू दे रखा है, वन रेशियो टू, ठीक है। अब आप देखोगे ना तो ये दोनों ट्राइंगल सिमिलर होते हैं, दोनों ट्राइंगल सिमिलर हो जाए तो ये दोनों साइड वन रेशियो टू में, तो ये दोनों साइड भी वन रेशियो टू में होनी चाहिए। तो ये फोर है तो ये कितनी होगी, एट होगी, मतलब इधर वाली साइड ऊपर वाले ट्राइंगल की साइड डबल हो रही है इस नीचे वाले ट्राइंगल। डायग्राम अलग टाइप का बना हुआ है, उससे कोई लेना देना नहीं, मतलब मैंने ये बड़ा बना दिया बट ये छोटा होगा, तो ये छोटी साइड वन है, ये टू है, मतलब ये वन पार्ट है तो ये टू पार्ट है, ये फोर है तो ये कितनी होगी, एट होगी, तो एट आ जाएगा, ऑप्शन सी करेक्ट। अगेन ये सिमिलरिटी का क्वेश्चन ही है, सिमिलर ट्रायंगल का ही है, ज्योमेट्री सिमिलर ट्रायंगल के अच्छे खासे क्वेश्चन डाले इन्होंने। If the tangent inclined at the angle of a sixty degree drawn to the circle of radius then the length of the each tangent, ठीक है, यही बोला गया, ये टेंजेंट है इस सर्कल पे ड्रॉ करिए, वो आपके सिक्सटी डिग्री पे अलाइन है, तो ये, ये वाला मैं निकाल सकता हूँ, थर्टी डिग्री है, ठीक है, ये थर्टी डिग्री हुआ, सिक्सटी डिग्री टोटल है, ये इसकी साइड थ्री है, हाँ रेडियस थ्री है। अब ये निकालना है आपको एक्स, और ये नाइन्टी डिग्री है, तो आप राइट एंगल ट्रायंगल की प्रॉपर्टी लगा दो, प्रॉपर्टी क्या सॉरी ट्रिग्नोमेट्री लगा दो, ट्रिग्नोमेट्री निकालो तो क्या होगा, three by x equal to tan sixty, tan thirty, tan thirty होता है वन बाई रूट थ्री, तो एक्स इक्वल टू आ जाएगा थ्री रूट थ्री, ठीक है, तो आपको टेंजेंट मिल गई, मतलब ये सर्कल का भी प्लस ट्रिग्नोमेट्री दोनों के इंक्लूड हो रहा है कॉन्सेप्ट, ठीक है।
Circle inscribe in square of the six centimetre, मतलब एक ये स्क्वायर ऐसा बना है, तो मतलब जो ये जो स्क्वायर की साइड सिक्स है, सिक्स आपका क्या हो जाएगा, सर्कल का डायामीटर हो जाएगा। तो मतलब सर्कल का डायामीटर दिया हुआ, तो ये हो गया एरिया रिलेटेड टू सर्कल बोल सकते हो, है ना, सर्कल से, ठीक है। जो आपका, अ, साइड होगी उसकी, अ, स्क्वायर की, वो आपकी क्या हो जाएगी, सर्कल का डायगोनल, अ, डायमीटर हो जाएगा। The sum of the length, breadth and height of a cuboid is this. अच्छा, length plus breadth plus height दे रखी है। The length of its diagonal is this, then the surface area volume. या surface area of this cuboid. देखो इसका डायगोनल की लेंथ दे रखी है, तो डायगोनल होता है dear root L square plus B square plus H square. बहुत सही क्वेश्चन दिया हुआ, बहुत बढ़िया क्वेश्चन दिया हुआ। ये आपका सरफेस एरिया वॉल्यूम से आपका क्वेश्चन है, ठीक है। ये दे रखा है आपको टू रूट थ्री, स्क्वायर कर दो दोनों साइड, तो L square plus B square plus H square equal to हो जाएगा फोर इंटू थ्री, यानी हो जाएगा आपका फोर इंटू थ्री ट्वेल्व, ठीक है। और आपको L plus B plus H दिया हुआ है सिक्स रूट थ्री, और आपको निकालना है सरफेस एरिया जो कि होता है two times L B plus B H plus H L, बस ये निकालना है। अब क्या करोगे, इसका स्क्वायर कर दो, स्क्वायर करोगे तो इधर टर्म आएगा L square plus B square plus H square plus two into L B plus two into L H plus two into B H, ठीक है। तो जो L square plus B square H plus H square है वहां तो ट्वेल्व पुट कर दोगे, बचेगा ये टर्म, तो ये आपको इससे सॉल्व हो जाएगा इसका स्क्वायर करने में, तो आपको फाइनल रिजल्ट मिल गया। आसान क्वेश्चन है ये, थोड़ा सा हल्का सा आपको चीज स्ट्राइक करनी चाहिए। देखो ये जो सैंपल पेपर है, प्रीवियस ईयर जब इन्होंने सैंपल पेपर प्रोवाइड करा था उससे तो थोड़ा सा लेवल हाई करा इन्होंने। The difference of mode and median of a data is this, then the difference of median and mean is what? ठीक है, मॉड आपको पता है कितना होता है, three median minus two mean, ठीक है। यहां तीन मीडियन है तो एक मीडियन को इधर ले आता हूं, तो मॉड इक्वल टू हो जाएगा mode minus median equal to three median, और सॉरी टू बचा, two median minus two mean. अब आपको मॉड और मीडियन का डिफरेंस 24 दे रखा है, ठीक है। अब ये 2 कॉमन लोगे तो ये क्या हो गया, मीडियन माइनस मीन हो गया। अब इन दोनों का डिफरेंस पूछा है तो 2 का डिवाइड कर दो तो 12 आ गया। तो ये इंपेरिकल रिलेशन आपको पता होना चाहिए, क्लास में मैंने बताया भी ये mode equal to 3 median minus 2 mean होता है। ये आपका स्टैट्स का क्वेश्चन हो गया, ठीक है, स्टैटिस्टिक्स क्वेश्चन हो गया ये, ठीक है, सिंपल सा क्वेश्चन था, बट हाँ ये आपको इंपेरिकल रिलेशन पता होना चाहिए। हाँ अलग क्वेश्चन बनाने, अच्छा क्वेश्चन बनाया है इन्होंने। The revolution made by the circle, area related to circle का चैप्टर का क्वेश्चन है, या circular wheel of the radius, area related to circle बोल दो या सरफेस एरिया वॉल्यूम का भी बोल सकते हो, उसमें भी ऐसा क्वेश्चन है। The number of revolution made by the circular wheel of radius this, बताओ इसने बोला कि सर्कल को मैं घुमा रहा हूँ तो कितने रिवॉल्यूशन लगेंगे मेरे को। अब देखो इसमें सिंपल सा फंडा है, तो टोटल आपका 11 किलोमीटर है, ठीक है। अब मेरे को बताओ एक राउंड में, सिंगल राउंड में कितना जाएगा वो, टू पाई are के इक्वल, ठीक है, इतनी डिस्टेंस एक राउंड में कवर करेगा, ठीक है। ये मीटर में है तो ये भी मीटर में आएगा। अब जो इसको मीटर में कन्वर्ट करके जो भी आपका पेरीफेरी आएगी या सरकमफ्रेंस आएगी उसको डिवाइड कर देंगे, वहाँ से आ जाएगा नंबर ऑफ रिवॉल्यूशन, क्योंकि टोटल इतना कवर करना है और एक रिवॉल्यूशन में इतना चलता है, तो इतने रिवॉ-, इतना किलोमीटर चलने में कितने रिवॉल्यूशन लगेंगे। तो सिंपल सा इसमें क्या करना है, आपको डिवाइड करना है, तो आपको नंबर ऑफ रिवॉल्यूशन मिल जाएंगे। मीडियन और मॉड क्लास की लोअर लिमिट बतानी, मीडियन क्लास मॉड क्लास कैसे निकालते हैं मैंने क्लास में बड़े अच्छे से बताया हुआ है। सिंपल सा सी एफ बनानी है मीडियन क्लास के लिए, है ना। सी एफ में क्या देखते हैं, एन बाई टू से जस्ट बड़ी सी एफ के सामने वाली क्लास मीडियन क्लास बोलते हैं। और मॉडल क्लास क्या होती है, जिसका फ्रीक्वेंसी सबसे ज़्यादा हो तो ये आपकी मॉडल क्लास हो जाएगी। मीडियन क्लास के लिए सी एफ की टेबल बनानी पड़ेगी, ठीक है। ये क्वेश्चन मैंने क्लास में भी डिस्कस करे हुए हैं, तो इफ़ आपको ये समझ, देखो ये चीज़ें बहुत बेसिक चीज़ है, इफ़ आपको नहीं पता है तो आपको लेक्चर अच्छे से देखने चाहिए, भले ही हमारे वाले पढ़े हो तो हमारे से, या कहीं और भी आपने स्टडी करा हो तो वहाँ से भी प्रेफर कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। बट आपको लेक्चर पढ़े हुए होंगे तो बहुत आसान सा क्वेश्चन है, आपसे आसानी से बन जाएगा। ये अगेन स्टैट्स का क्वेश्चन है। Probably 6 will come at least once, ठीक है। देखो टोटल कंडीशन कितनी होगी, 36, ठीक, टोटल कंडीशन होगी थर्टी सिक्स। ठीक है, दो डाइस को रोल करें। अब बोला है कि एक बार छः कम से कम आना चाहिए, तो मतलब वन सिक्स आए तो चलेगा, टू सिक्स आए तो चलेगा, थ्री सिक्स आए तो चलेगा, फोर सिक्स आएगा तो चलेगा, फाइव सिक्स आएगा तो चलेगा, सिक्स सिक्स आएगा तो भी चलेगा। अब इसको उल्टा भी कर सकता हूँ, सिक्स वन आ जाए, सिक्स टू आ जाए, सिक्स थ्री आ जाए, सिक्स फोर आ जाए, सिक्स फाइव आ जाए तो भी चलेगा। तो टोटल कितने कंडीशन हो गए, फाइव और फाइव टेन, टेन और इलेवन, तो इलेवन अपॉन थर्टी सिक्स आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, आसान सा क्वेश्चन है, प्रोबेबिलिटी का क्वेश्चन है, प्रोबेबिलिटी का क्वेश्चन। ठीक है, प्रोबेबिलिटी जनरली आसान टाइप में ही बोल सकते हो। या इस क्वेश्चन में क्या दे रखा है, tan beta equal to something दे रखा है, मतलब five tan beta equal to, तो टेन बीटा इक्वल टू कितना आ गया dear, four by five. Right angle triangle में परपेंडिकुलर अपॉन बेस ले सकते हो, परपेंडिकुलर अपॉन बेस लेके वहां से आप क्या निकाल दो, साइन बीटा भी निकाल सकते हो, कॉट बीटा भी निकाल सकते हो, कॉस बीटा भी, तो एक ट्राइंगल बना दो। या फिर एक काम कर सकते हो, यहाँ पे ऊपर वाले को कॉस बीटा से डिवाइड कर दो, नीचे वाले को कॉस बीटा से। ऊपर वाले को कॉस बीटा से डिवाइड करोगे तो साइन बीटा को कॉस बीटा से डिवाइड करोगे तो टेन बीटा बन जाएगा, माइनस कॉस बीटा को कॉस बीटा से करोगे तो वन ही बनेगा। सिमिलरली यहाँ पे भी यही बचेगा, five tan beta plus two. अब टेन बीटा आपको सीधा पता है ना, तो five but four by five तो फाइव का कैंसिल हो जाएगा, four minus two upon four plus two जो कि हो जाएगा टू बाई सिक्स यानी वन बाई थ्री, तो आपका ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। अदरवाइज आपका ट्राइंगल बनाओ, राइट एंगल ट्राइंगल, ये फोर है, ये फाइव है, ऐसे ही है क्या, हाँ, ये साइड निकालो, वहां से आप साइन बीटा कॉस बीटा की वैल्यू निकाल के पुट कर दो। या असर्शन रीजन के क्वेश्चन आ गए आपके सामने। अब चलो क्या बोला है, the product of two number is this, their HCF is this, then the LCM will be, LCM is this, ये होगा क्या, ठीक है। तो देखो आ, इसका इसमें डिवाइड कर दो, ठीक है, इसका इसमें डिवाइड करो तो डिवाइड करो कितना आएगा, थ्री फोर जीरो, सही आ रहा है, ठीक है। मतलब प्रोडक्ट ऑफ क्या होता है, मतलब ए इंटू बी क्या होता है, H C F into L C M होता है ना, तो वही अपन ने लगाया तो एलसीएम थ्री फोर्टी आ रहा है, ठीक है। H C F is a factor of LCM, ठीक है, हाँ ये करेक्ट है, ठीक है। एलसीएम आपका एचसीएफ का, एचसीएफ जो है वो ऑलवेज एलसीएम का फैक्टर होता ही है, ये तो करेक्ट है कि एलसीएम एचसीएफ का फैक्टर, सॉरी एचसीएफ एलसीएम का फैक्टर होता ही है। बट ये क्वेश्चन उससे सॉल्व हुआ क्या, ऊपर वाला सॉल्व करने के लिए नीचे वाला को आपने कहीं यूज करा क्या, नहीं करा। देखो इसके तीन चार स्टेटमेंट होते हैं, असर्शन करेक्ट हो, पहले वाला स्टेटमेंट करेक्ट हो, दूस-, दूसरा वाला करेक्ट हो, एक करेक्ट हो एक रॉन्ग हो, तब तो सिंपल से दो ऑप्शन होंगे। ये वाले में दोनों दिक्कत होती है। करेक्ट एक्सप्लेनेशन का मतलब क्या, एक्सप्लेनेशन का, कि दूसरे वाले को आपने सॉल्व, पहले वाले को जब सॉल्व किया तो दूसरे वाले को यूज करा क्या, ठीक है, मतलब ये जब पहला वाला सॉल्व करा तो दूसरे वाले का कहीं कॉन्सेप्ट आपने यूज करा क्या? अपन ने ये कहाँ यूज करा, ये तो अपन ने ये करा A into B equal to H C F S C F into L C M, ठीक है। तो ये आपका रियल नंबर का क्वेश्चन हो गया। अभी तक एपी का अपने को क्वेश्चन देखने को मिला नहीं है एक भी। The coordinate of the midpoint of the triangle is this, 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 then the BC will be this. अच्छा, A, B, C, D, E midpoint है इनके, ठीक है। तो आपको ये पता है ना मिड पॉइंट ये इसकी आधी होती है, ठीक है। तो आप बी डी निकालो, डी निकालो, तो डी आपकी हो जाएगी थ्री माइनस एट का स्क्वायर प्लस सिक्स का स्क्वायर और उसका रूट निकालोगे तो आपका टेन आएगा, ठीक है। तो ये टेन हुई तो ये ट्वेंटी होगी, ये तो करेक्ट है, कोई दिक्कत नहीं है। The line joining the mid point of two side of a triangle is the parallel to the third side and half of it, correct, correct, correct. ये नाइन्थ क्लास में आप स्टेटमेंट पढ़ते हो मिड पॉइंट थ्योरम, एमपीटी जिसको बोलते हो आप लोग, ठीक है। तो ये मिड पॉइंट थ्योरम को यूज करा आपने क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए, असर्शन सॉल्व करने के लिए आपने मिड पॉइंट थ्योरम यानी सेकंड वाला रीजन यूज करा था क्या? हाँ करा ना, इसका डबल ये होता है या फिर इसका हाफ होता है, ये यूज करा है, तो मतलब आपका दोनों स्टेटमेंट करेक्ट है, असर्शन भी करेक्ट है, रीजन भी करेक्ट है, हाँ, और reason is correct explanation of the assertion, correct. तो option A will be correct. बस देखो ये जो है ना ए ऑप्शन कब करेक्ट करना, एक्सप्लेनेशन कब है, उसके लिए क्या ध्यान रखना है, दूसरे वाले को पहले वाले में यूज करा क्या, बस सिंपल सा फंडा आपको ये ध्यान रखना है। ये ध्यान रखिएगा तो गलत होने के चांस बहुत कम है। ये आपके सेक्शन ए का क्वेश्चन थे, है ना, सभी वन मार्क्स के क्वेश्चन थे, ठीक है। अब अपन सेक्शन बी पे बढ़ते हैं। सेक्शन बी का क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन टू मार्क्स से सभी क्वेश्चन है। ये अपना linear equation in linear equation in two variable का प्रॉब्लम है, ठीक है। ये लास्ट वाला शायद मैंने लिखा था क्या, ये आपका सिमिलर ट्रायंगल का बोल दो, ठीक है। वैसे आपको इसको सिमिलर ट्रायंगल का बोल सकते हो, बट इसमें जो दूसरा वाला स्टेटमेंट है वो क्लास नाइन्थ में आपको पढ़ाया जाता है, मिड पॉइंट थ्योरम, उसको यूज करा गया है। इसमें एक्स और वाई की वैल्यू निकालनी, बहुत सा बहुत आसान क्वेश्चन है, ऐसा मैंने क्लास में भी डिस्कस करा हुआ है, ठीक है। बट इस क्वेश्चन के साथ एक स्पेशलिटी है, आप इफ इसको कोफिशिएंट सेम बना के या एलिमिनेशन या फिर आप सब्सटीट्यूशन से करो, हो सकता है बहुत लेंथी हो। इसके लिए सबसे बढ़िया है, इसको मैं इक्वेशन वन बोलता हूँ, इक्वेशन टू बोलता हूँ, इन दोनों को एक बार ऐड कर दो। तो ऐड करोगे तो देखो 49 और 51 कितना हुआ, हंड्रेड एक्स, फिफ्टी वन और 49 कितना हो गया, हंड्रेड वाई, इक्वल टू ये हो गया थाउजेंड, हंड्रेड हंड्रेड कट गया तो एक्स प्लस वाई कितना है, टेन।
कितना आसान हो गया, एक इक्वेशन बहुत आसान मिल गई। अब यहाँ से x की वैल्यू कहीं पुट कर दो तो आसान हो जाएगा, बट पुट करने की जरूरत नहीं। एक बार क्या करो, वन प्लस टू करा, एक बार वन माइनस टू कर दो, तो 49 में से 51 गया तो आपका माइनस का टू एक्स बनेगा, प्लस 51 वाई में से 49 वाई गया तो आपका कितना बनेगा, टू वाई बनेगा। और वहां पे देखोगे तो 499 में से 501 जाएगा तो माइनस का टू बचेगा, माइनस टू से सबको डिवाइड कर दो तो बचेगा x minus y equal to one. अब जो ये दोनों इक्वेशन मिली है आपको, इसको सॉल्व कर दो तो आसान क्वेश्चन बन जाता है। अब देखो इसको ध्यान कैसे रखोगे, सर हमको ऐड सब्ट्रैक्ट करना है नहीं करना, तो यहाँ पे इक्वेशन पे ध्यान दो। यहाँ जो x का कोफिशिएंट है अगले वाले में y का बन रहा है, यहाँ जो y का कोफिशिएंट है वो अगले वाले में x का बन रहा है। तो ऐसे आप इस ट्रिक को ध्यान रख सकते हो कि ये कोफिशिएंट इंटरचेंज हो रहे हैं आगे जाके, तब आप सॉल्व करोगे तो ऐसे एक बार प्लस कर दो, एक बार सब्ट्रैक्ट कर दो, तो दो डिफरेंट नई इक्वेशन मिलेगी, बट वो इक्वेशन इससे कंपेयर बहुत आसान है, तो इन दोनों को आप सॉल्व कर दो तो आपका आंसर आ जाएगा। या अगला question, given figure AD by B and this is this, then the find triangle A B E, sorry B A E, और आपको कौन सा बोला है सी ए डी, ये दोनों सिमिलर है, आपको ये प्रूव करना है। और दिया क्या है इन्होंने, A D by A E मतलब A C by B D, और ये दोनों इक्वल है। हाँ, अब देखो ये दोनों एंगल इक्वल है वन और टू, तो इसके अपोजिट वाली साइड भी इक्वल होगी, अपोजिट वाली साइड इक्वल होगी तो बी डी की जगह मैं ए बी लिख सकता हूँ, तो A D by A E equal to A C by A B. तो यही हुआ ना, ये बड़ी वाली साइड अपॉन छोटी वाली साइड, बड़ी वाली साइड अपॉन छोटी वाली साइड, ठीक है। तो ये ratio upon this, this ratio upon this, तो इट्स, इट्स मीन ये दोनों क्या हो जाती है, पैरेलल हो जाती है। पैरेलल हो गई, कौन सी theorem, BPT, basic proportionality theorem, Thales theorem से आ गया, उसके कोरोलरी रिलेशन से आता है ये, है ना, उल्टा रिलेशन अपन बोले। वैसे तो बीपीटी क्या बोलती है, A E upon E D equal to A B upon B C होता है, बट कोरोलरी थ्योरम उसकी जो, अ, उसमें कुछ अपन मॉडिफाई करके रिजल्ट नया बनाते हैं, है ना, ऐसा बोल सकते हो। तो A D by A E equal to है ए सी बाई ए बी, तो मतलब ये दोनों लाइन क्या होगी, पैरेलल। तो आसान सा है, तो पैरेलल होगी तो ये दोनों ही ट्रायंगल जो बोल रहा है वो आपके सिमिलर बन जाएंगे। क्लियर। ये आपका था, ये आपका सिमिलर ट्रायंगल से क्वेश्चन है। अभी तक एपी का मेरे को क्वेश्चन नहीं दिखा है। अगला क्वेश्चन सर्कल का ही नजर आ रहा है।
क्या बोला है, ए पी बी ये 75 है, तो आपको क्या पूछा है, मेरे को लग रहा है ए क्यू बी ही पूछा होगा, ए क्यू बी पूछा, ये 75 है तो ये, ये आपका एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल बनता है, पता है आपको, इन दोनों का सम 180 होता है क्योंकि ये दोनों तो 90 90 है, ये, ये 75 तो ये कितना हो गया डियर 105, और ये इसका क्या होगा, ये वाला एंगल इसका क्या होगा, सेंटर पे जितना बनता है उसका आधा हो जाएगा, ठीक है। तो ये क्या है, ये जो सेंटर पे बना रहा है इसका ये आधा होगा, ठीक है, मतलब A Q B is half of angle A O B. Again आसान सा क्वेश्चन है, ज़्यादा कोई डिफिकल्ट था नहीं ऐसा। और ऑप्शन दे रखा है इसमें दो क्वेश्चन में, इस क्वेश्चन में minute hand of clock is 6 centimetre, find the area swept it this. अरे सिंपल सा है, बोला है कि मिनट हैंड है ना 6 सेंटीमीटर की है, वो कहाँ से सात बजकर पाँच मिनट, तो यहाँ पे कहीं है, वहाँ से 40 तक गई, मतलब 8 पे, मतलब 1 से लेके 8 तक गई, ठीक है। हर एक व-, 1 से लेके पहले 2 गई होगी, 2 से 3 गई होगी, तो ये 30 डिग्री होता है, तो टोटल एंगल निकाल दो कितना होगा, तो कितनी बार 1 से 2, 2 से 3, 3 से 4, अ, 7 से 8, तो आपका 8 माइनस वन, 7 पार्ट हो जाएंगे, है ना। 1 से 2, 1 से 2 जाएगा, 2 से 3, 3 से 4, 4 से 6, 5, 5 से 6, 6 से 7, 7 से 8, तो टोटल आपके 7 पार्ट हो गए। तो 7 पार्ट मूव करा तो हर एक का 30 डिग्री होता है, तो 7 का कितना हो जाएगा, 30 इंटू सेवन, 210 डिग्री। तो मतलब आपका 210 डिग्री है, तो 210 आपका area related to circle question है। 210 डिग्री पे एंगल कितना होगा, तो आप फॉर्मूला लगा लोगे pi R square theta by 360, जिसका थीटा कितना है ये और आर आपका 6 सेंटीमीटर है ये। तो आसान सा क्वेश्चन है, बन जाएगा। या arc drawn on the radius of this and में ईच वर्टेक्स, या सिंपल, ये, ये वाला, ये आसान, ये भी एरिया रिलेटेड टू सर्कल है। बोला है कि मैं यहाँ, यहाँ से क्या कर रहा हूँ, ये सभी मैंने यहाँ से मतलब एक कोई भी फिगर लिया है, मैंने इसके हर एक पे यहाँ पे आपके कितने सेंटीमीटर, 7 सेंटीमीटर का आर्क बनाया है। मतलब यहाँ से जो रेडियस है इससे आर्क ड्रॉ करा है वो 7 सेंटीमीटर, यहाँ से 7, यहाँ से 7, यहाँ से 7, सभी 7 7 है। तो बोला है कि ये शेडेड पार्ट का एरिया बताओ। एक्चुअल में अपने को फॉर्मूला पता है pi R square theta by 360। अब थीटा अपने को इसका तो सबका पता नहीं है, बट देखो ये थीटा 1 होगा, ये थीटा 2 होगा, ये थीटा 3 होगा, ये थीटा 4 होगा, तो एरिया होगा pi R square theta 1 plus pi R square theta 2 plus pi, pi R square theta 3 plus pi R square theta 4। तो अब वहां कॉमन लोगे तो pi R square Upon 360 into theta one plus theta two plus theta two three plus theta four, but इन चारों एंगल का सम 360 हो जाएगा। तो मतलब इन चारों पार्ट को मिक्स करोगे ना तो एक आपका सर्कल बनेगा, तो मतलब एक पूरे सर्कल का एरिया क्या इक्वल हो जाएगा। तो इसका आंसर क्या होगा, पाई आर स्क्वायर। ये भी again area related to circle का क्वेश्चन है। आगे मूव करते हैं अपन अगले क्वेश्चन की तरफ। तो ये दोनों आपके एरिया रिलेटेड टू सर्कल के क्वेश्चन थे। Sine A plus B this simple, sine A plus B आपका वन है, मतलब ए प्लस बी की वैल्यू 90 डिग्री होनी चाहिए, ए माइनस बी की वैल्यू क्या होनी चाहिए यहाँ पे 30 डिग्री। तो A plus B 90, A plus A minus B 30, दोनों को सॉल्व करो तो ए और बी मिल जाएगा। ठीक है, सिंपल सा। Find the acute angle for this. ठीक है, आप क्या करो, ऊपर भी कॉस से डिवाइड करो, नीचे भी कॉस से। तो ऊपर कॉस से डिवाइड करोगे तो ये कॉस कॉस से डिवाइड होगा तो वन बनेगा, साइन को डिवाइड करोगे तो टेन थीटा होगा। सिमिलरली नीचे भी बचेगा one plus tan theta equal to one minus root three upon one plus root three. अब एक तो आप कंपेयर करके बोल सकते हो या फिर इनको क्रॉस मल्टीप्लाई करो, सॉल्व करो तो टेन थीटा की वैल्यू आ जाएगी root three, tan theta root three आएगा तो थीटा आपका आ जाएगा सिक्सटी डिग्री। आसान से बन जाएगा question. Root three is irrational and the prove that. Simple सा प्रूव वाले क्वेश्चन आपने डिस्कस करे क्लास में, जो अपना रियल नंबर का चैप्टर है, तो ये रियल नंबर का क्वेश्चन है, है ना, थ्री मार्क्स के क्वेश्चन है सेक्शन सी में, तो ये आराम से आपका क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। प्रूफ वाले क्वेश्चन दो तीन जो प्रूफ है इरेशनलिटी वाले वो जरूर याद रखो, उसी में से इर्द गिर्द घूम के क्वेश्चन एक बनेगा ही बनेगा। The zeros of this is double in the value of the zeros of this, then the find the value of p. ठीक है, इसके जीरोस निकाल दो, अल्फा बीटा आएंगे, ठीक है, अल्फा एंड बीटा आ जाएंगे। ठीक है, तो देखो अल्फा एंड बीटा निकाल दो, इनके जीरो, इसके क्या है टू अल्फा और टू बीटा। ठीक है, तो यहां से आपको p की वैल्यू निकालनी है, तो two alpha plus two beta निकालोगे तो क्या आएगा, माइनस पी आएगा। Two alpha into two beta करोगे तो क्या आ जाएगा, क्यू आ जाएगा। ठीक है, वैसे यहां से अल्फा बीटा नहीं निकालोगे तो भी चलेगा, अल्फा प्लस बीटा निकाल दो, क्या है फाइव बाई टू है, alpha into beta minus three by two. यहाँ पे अल्फा प्लस बीटा पुट करो तो पी आ जाएगा, अल्फा इंटू बीटा पुट करो तो क्यू आ जाएगा, और अल्फा बीटा निकाल के भी सॉल्व करोगे तो भी सेम ही आंसर आ जाएगा। ये आपका क्वेश्चन था पॉलिनोमियल का, आसान सा क्वेश्चन है। या लीनियर इक्वेशन टू वेरिएबल के क्वेश्चन लग रहे हैं। पहला डिस्टेंस, टाइम डिस्टेंस वाला क्वेश्चन है। Train cover distance of this at a uniform speed if train would have the six kilometre per hour. ठीक है, इसको दो पार्ट में कर लेता हूं मैं।
इसको कट करना था मेरे को, ठीक है। क्या बोला, a train covered a distance, certain distance at a uniform speed if the train would have 6 kilometre, मतलब एक एक्स किलोमीटर की स्पीड से पर जा रही है, ठीक है। अब बोला मैं स्पीड बढ़ा देता हूँ, है ना, ये डिस्टेंस है, डिस्टेंस कुछ बोला है क्या इसने, लेंथ जर्नी पूछी है, ठीक है। तो अपन डिस्टेंस मान लेते डी और टाइम मान लेते टी, ठीक है। तो यहाँ पे सपोज ये सब कुछ सही रहता है, डी इक्वल टू क्या होता है, एक्स इंटू टी होता है, है ना, स्पीड इंटू टाइम। अब क्या बोला, इफ मैं स्पीड 6 किलोमीटर पर आवर से बढ़ा लूँ तो मतलब एक्स प्लस 6 होगी, तो टाइम जो होगा, time would be taken 4 hours कम, तो टाइम डिस्टेंस तो डी है, टाइम कितना होगा टी माइनस फोर। तो यहाँ से एक इक्वेशन और बना दो, D equal to X plus six into T minus four. ये लीनियर इक्वेशन 2 वेरिएबल का नहीं है, शायद ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन का क्वेश्चन बनेगा। एक्स टी पुट करोगे फिर डी आएगा, डी की जगह एक्स टी पुट करोगे या लीनियर इक्वेशन ही बनेगा। 2 मिनट देखते हैं अभी। If the train 6 kilometre slow हो जाए, 6 से स्लो हो गई तो ये डिस्टेंस डी और टाइम, टाइम क्या होगा, टाइम टेकन 6 और मोर, तो टी प्लस फोर, टी प्लस सिक्स। तो यहाँ से इक्वेशन बनेगी D equal to X plus X minus six into T plus six, बस, ठीक है। अब लेंथ पूछा है, डी पूछा है, अब क्या करोगे, इसकी वैल्यू डी है तो इसको मैं एक्स टी के इक्वल कर सकता हूँ, इसको भी एक्स टी के इक्वल कर लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ जब प्रोडक्ट करोगे ना तो एक्स टी आएगा, तो एक्स टी एक्स टी तो कट जाएगा, तो टी और एक्स में एक इक्वेशन बनेगी। यहाँ पे भी टी और एक्स में एक लीनियर इक्वेशन, दोनों ही लीनियर इक्वेशन बनेगी। लीनियर इक्वेशन 2 वेरिएबल का प्रॉब्लम है, दोनों ही लीनियर इक्वेशन बनेगी। उससे आप एक्स और टी निकालोगे और एक्स और टी की वैल्यू यहाँ पुट कर दोगे पहले तो डी मिल जाएगा। डी इक्वल टू क्या है, एक्स इंटू टी, ठीक है। तो लीनियर इक्वेशन 2 वेरिएबल का क्वेश्चन है, आसान सा क्वेश्चन है, बट हाँ ये डी की वैल्यू पुट करोगे तो कैंसिल आउट हो जाएगा एक्स टी, इधर प्रोडक्ट करोगे तो एक्स टी आएगा, X into two X T आएगा तो एक्स टी एक्स टी कट जाएगा। सेम इसमें आप देखोगे, ठीक है, और वाला ना, ये भी मोस्टली लीनियर इक्वेशन 2 वेरिएबल का ही होगा क्योंकि दोनों ही सेम ही पार्ट के देते। Anuj had a some chocolate, he divides them into the lots A and B. Anuj के पास कुछ चॉकलेट है, वो ए और बी में बांटता है, ठीक है।
He sold the first lot at 2 rupees for 3 chocolates and D second lot as this chocolate, he got total, ठीक है, मतलब इसने दो लॉट में इसने सपोज चॉकलेट दी, एक में एक्स बांटी एक में वाई बांटी, ठीक है। अब पहली में आपकी जो प्राइस है वो क्या है, दो रुपये है तीन चॉकलेट के, तो एक चॉकलेट के कितने होंगे, वन चॉकलेट के, इसको वन चॉकलेट की बात करूँ तो वन चॉकलेट का कितना होगा, दो चॉ-, ती, तीन चॉकलेट के दो रुपीज़ है, तो वन चॉकलेट का टू बाई थ्री। यहाँ पे वन चॉकलेट का कितना है, वन चॉकलेट का इसने बोला है वन रुपीज़ पर चॉकलेट, तो वन। अब बताओ टोटल चॉकलेट कितनी है, एक्स है, तो यहाँ पे पहले वाले में कितना हो जाएगा, x plus x into two by three plus y into one, ये टोटल अर्निंग होगी इसकी, तो कितनी है फोर हंड्रेड। अब वही क्या बोला, if he sold first lot at a one rupees, इसको वन रुपये पे बेचे और इसको क्या बोले four chocolate, four rupees five chocolate, ठीक है, तो एक चॉकलेट का कितना हो जाएगा फोर बाई फाइव, मतलब इसको एक रुपये से इसको four by five chocolate, uh, rupees पर चॉकलेट बेचे तो कितना होगा x into one plus y into four by five equal to four hundred था, यहाँ पे कितना है टोटल वुड कनेक्शन फोर सिक्सटी। इन दोनों को सॉल्व कर दो, एक्स वाई की वैल्यू आ जाएगी तो टोटल नंबर ऑफ चॉकलेट आ जाएगी, ठीक है, आसान सी प्रॉब्लम है, ठीक है। अच्छा ये भी again linear equation two variable का। अगला क्वेश्चन ट्रिग्नोमेट्री का प्रूफ वाला क्वेश्चन है, मेरे लग रहा है सिंपल ही क्वेश्चन है। टेन क्यूब थीटा, नीचे one plus tan square theta है, टेन क्यूब थीटा ऊपर, नीचे one plus tan square theta sec square theta होता है, है ना, इसको सेक स्क्वायर थीटा को ऊपर भेजूंगा तो कॉस स्क्वायर थीटा बन जाएगा, प्लस कॉट क्यूब थीटा
गाड़ी पौने ट्रक ले जाएगी।
नीचे बनेगा आपका cosec square theta, cosec square theta ऊपर जाएगा तो क्या बनेगा साइन स्क्वायर थीटा, बस है ना, one upon cosec square theta, cosec square theta ऊपर जाएगा तो साइन स्क्वायर, ये भी cos square theta. Tan cube को लिख सकते हो sine cube upon cos cube theta into cos square theta minus plus, ठीक है, यहां पे क्या कर सकते हो कॉस क्यूब थीटा को लिख सकते हो cos cube theta upon sine cube theta into sine square theta. तो आप देखोगे दो साइन से एक साइन क्यूब गया, दो कॉस से एक कॉस क्यूब कॉस गया, ठीक है, दो कॉस से दो कॉस गए, सॉरी एक किया, ठीक है। अब देखो ऊपर बना sine cube upon cos cube, यहाँ पे बना cos cube upon sine cube, तो इन दोनों, इन दोनों में कुछ एलसीएम आ रहा है क्या, इन दोनों में कुछ एलसीएम अपने पास नहीं बच रहा है शायद तक। तो देखो इसमें क्या करता हूँ, sine theta into cos theta LCM ले लेता हूँ, तो ऊपर बनेगा कॉस थीटा साइन की power four theta plus cos की पावर फोर थीटा, ठीक है। अब देखो अल्फा की पावर फोर प्लस बीटा की पावर फोर को आप लिख सकते हो alpha square plus beta square minus two alpha square beta square. तो साइन की power four theta plus cos की पावर फोर थीटा को लिख सकता हूँ sine square theta plus cos square theta का whole square, whole square minus two into sine square theta into cos square theta upon क्या है sine theta into cos theta. ये कैंसिल आउट हो गए, मतलब sine square theta plus cos square theta one होता है, तो ये इसको सिंप्लीफाई करोगे तो आपका कुछ ऐसा बन जाएगा one minus two sine square into cos square upon sine into cos. अब साइन कॉस को स्प्लिट कर दो तो ये बनेगा one upon sine cos. One upon sine cos क्या होगा, वन अपॉन साइन होता है कॉसेक थीटा और सॉरी कॉसेक थीटा, और वन अपॉन कॉस होता है सेक थीटा, तो ये बन गया। और आगे देखोगे तो साइन, एक साइन से एक साइन जाएगा, एक कॉस कॉस जाएगा, तो बचेगा माइनस टू साइन कॉस, तो ये सेम वाला चीज़ बन जाएगी, है ना। तो क्या करा अपन ने, साइन कॉस में कन्वर्ट करा इन लेफ्ट हैंड साइड को, नीचे आइडेंटिटी लगी उसको सॉल्व करा और सिंप्लीफाई करके ये एक आइडेंटिटी अपन यूज़ की, ठीक है डियर। अगेन सिंपल सा क्वेश्चन है, बाकी मैंने बहुत सारे क्वेश्चन अपने क्लास में भी डिस्कस करे हुए, तो इफ आपको प्रूफ में दिक्कत है तो जो क्लास वाले लेक्चर्स है, है ना, जो डले हुए आपके प्लेलिस्ट में चेक करोगे ट्रिग्नोमेट्री, तो वहाँ पे आपके प्रूफ वाले क्वेश्चन को अच्छे से आप डिस्कस ट्राई करो एक बार। Prove the parallelogram circumscribe a circle is a rhombus, ये सेम क्वेश्चन क्लास में करा हुआ है, आप डिस्कस आराम से सिंपली सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। ये आपका सर्कल का क्वेश्चन है, ठीक है, सिंपल सा क्वेश्चन है, शायद एनसीईआरटी में भी है आपकी, ठीक है। अगला वाला question, X Y and X Y dash दो पैरेलल कॉर्ड, अ, टेंजेंट दे रखी है, circle at O another tangent, ये एक और टेंजेंट दे रखी है। ये शायद एग्जाम्पलर का क्वेश्चन है मेरे को लग रहा है तब तक मे बी, और या फिर एनसीईआरटी का, वो दोनों में से कहीं ना कहीं का तो है ही। Another A B point of contact C, ठीक है, सी पे कांटेक्ट करता है X Y. A O B, A O B ये 90 डिग्री होता है वैसे तो, है ना। अब इसी को प्रूव करना है, ए ओ बी को प्रूव करना है कि कितना होगा ये, ठीक है। तो मैं तो क्या करता हूँ, इसको मीट करवा देता हूँ, ठीक है, इन दोनों को, इस पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट को ये मीट करवा देता हूँ, ठीक है।
देखो इसको अल्फा मानूंगा तो ये भी अल्फा होगा, इसको बीटा मानूंगा तो ये भी बीटा होगा। क्यों? क्योंकि इस पॉइंट से दो टेंजेंट है, एक ये एक ये, और ये सेंटर से मिलाने वाले एंगल से सेम बनाएगा। यहाँ से भी सेम बात है, दो टेंजेंट है, अल्फा अल्फा, एक, एक ये टेंजेंट है, एक ये टेंजेंट है, दोनों टेंजेंट सेम एंगल बनाएगी। अब देखो ये टू अल्फा हो गया है ना, और ये अल्फा, ये 90 है, तो ये लिख सकते हो 90 माइनस अल्फा, कितना होगा 90 माइनस अल्फा। सेम ये लिखना चाहूँ, ये वाला कितना होगा, ये बीटा है, ये 90 है, तो ये कितना हो जाएगा 90 माइनस बीटा। अब आपका एंगल ए ओ बी कितना हो गया, 90, 90 प्लस 90 180, 180 माइनस अल्फा प्लस बीटा, मतलब अल्फा प्लस बीटा निकालना है। अब बताओ ये दो लाइन पैरेलल है और ये ट्रांस-, ट्रांसवर्स लाइन इसको कट कर रही है, ये टू अल्फा है, ये टू बीटा है। बताओ इन दोनों का सम कितना होता है, 180 होता है, है ना। दो ट्रांसवर्स तो इंटरनल इन दो इंटीरियर एंगल का सम कितना होता है 180, तो two alpha plus two beta equal to 180, तो अल्फा प्लस बीटा कितना आ जाएगा डियर 90 डिग्री। अब 90 यहाँ पे पुट करोगे तो ये 180 में से 90 जाएगा तो ये फाइनली अगेन 90 आ जाएगा, ठीक है। तो क्या करा, बस ये एक पॉइंट लिया, यहाँ से ये दोनों एंगल अल्फा अल्फा लिया, यहाँ यहाँ से बीटा बीटा लिया, फिर इनका सम करा, है ना, यहाँ से ट्रायंगल एंगल सम प्रॉपर्टी लगाई ट्रायंगल की, फिर अपन ने ये, अ, एंगल का और कॉन्सेप्ट यूज किया, triangle sum of interior angle of two parallel lines, ठीक है। दो कॉइन टॉस करे तो क्या होगा, हेड हेड आ सकता है, टेल टेल आ सकता है, टेल हेड आ सकता है, हेड टेल आ सकता है। टोटल कंडीशन 4 हो गई। बोला एटलीस्ट वन हेड, तो कम से कम वन हेड, तो ये भी चलेगा, ये भी चलेगा, ये भी, तो थ्री बाई फोर हो गई। एटमोस्ट वन टेल, ज़्यादा से ज़्यादा एक टेल हो सकता है, तो ये दोनों आ जाएंगे, या फिर ये भी हो सकता है, है ना, जीरो टेल, तो वो भी तीन कंडीशन हो गई, ठीक है। A head and a tail, तो आपके दो पॉइंट हो गए, तो दो, टू बाई फोर। आसान सा क्वेश्चन है प्रोबेबिलिटी का। अगेन पिछला वाला क्वेश्चन किसका था, ये भी आपका सर्कल, अच्छा लिख लिया था मैंने, ठीक है। ये 5 मार्क्स का क्वेश्चन है, सेक्शन डी, ध्यान है ना, सेक्शन डी, कितन डी के बाद एक और सेक्शन है ना शायद E. To fill a swimming pool two pipe is use, if one, if the pipe of larger diameter is a 4 hour fill, pipe of the smaller diameter is this, the half of pool is can be filled, only half of pool can be filled. Find how long it would be take for each pipe to fill the pool separately.
ठीक है, क्या बोला है, to fill a swimming pool two pipes are use, if the pipe of larger diameter use for four hours, ठीक है, दूसरे वाले डायमीटर को nine and the pipe of smaller diameter is nine hours, only half of pool can be filled, ठीक है, find the how long it would be take each pipe to full fill the pool separately if the pipe of the smaller diameter this and this, ठीक है। मतलब कहने का मतलब डियर ये है कि स्मॉलर डायमीटर से आपका एक्स टाइम लगता है, एक्स ओवर लगता है। अच्छा, लार्जर का अपन एक्स मान लेते हैं, या फिर स्मॉलर का, हाँ स्मॉलर का एक्स मानो तो लार्जर का कम हो जाएगा ना, ठीक है, स्मॉलर लार्जर का अपन एक्स मान लेते हैं, लार्जर अपन एक्स ओवर माना तो स्मॉलर कितना लगेगा। सेम क्वेश्चन आपका एनसीईआरटी में है, सेम क्वेश्चन, ठीक है, मैं ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूंगा। इन दोनों का टाइमिंग दिया हुआ है, लार्जर और स्मॉलर का, इतने में ये पूरा फिल करता है, ये इतने में फुल करता है, ठीक है। तो बताओ ये वन आवर में कितना फिल करेगा, वन बाई एक्स, और ये वन आवर में कितना फिल करेगा, one by ten plus x, ठीक है। अब क्या बोला, लार्जर वाला जो पाइप है वो तो आपका फोर आवर चला है, तो ये फोर आवर में कितना फिल करेगा, four into one by x. Smaller वाला कितनी देर चला है, सिक्स आवर चला, नाइन आवर चला है, तो nine into one by ten plus x, ठीक है। ये स्मॉलर चला, और सॉरी हाँ लार्जर, ये स्मॉलर इतनी देर चला, ठीक है, और दोनों मिलके कितना फिल किया है, टोटल का वन बाई टू, यानी वन बाई टू पोर्शन, बस, है ना। तो ये इतना फिल करा, ये इतना फिल करा, ये वन आवर में वन बाई एक्स करता है, ये वन आवर में one by ten plus x करता है, दोनों का कंपोज, दोनों का निकाल दिया कि कितना पार्ट फिल करेगा, दोनों को ऐड करा वन बाई टू के, यहाँ से आप एक्स निकाल सकते हो, है ना। क्वाड्रेटिक इक्वेशन का क्वेश्चन, क्वाड्रेटिक इक्वेशन का, ठीक है। The flight of flight of six hundred kilometer and the aircraft was slowed down due to the bad weather. Its average speed is trip was reduced by this than the unusual speed and the time of flight increased by the thirty than the schedule of the flight. ठीक है, बोला है सिक्स हंड्रेड किलोमीटर, डिस्टेंस कितनी है सिक्स हंड्रेड किलोमीटर, कुछ स्पीड होगी कुछ टाइम होगा, एक्स इंटू टाइम मान लिया, ये आपकी स्पीड मान ली, ये मैंने टाइम ले लिया, इतना लगेगा। अब बोला है कुछ वेदर, कुछ वेदर की दिक्कत की वजह से स्पीड है वो ट्वेंटी किलोमीटर पर आवर से रिड्यूस कर दी, तो मतलब एक्स माइनस टू हंड्रेड हो गया, ठीक है। और टाइम ऑफ फ्लाइट है वो थर्टी मिनट से बढ़ गया, तो टी प्लस थर्टी मिनट यानी वन बाई टू। अब दो इक्वेशन आई, यहाँ पे एक्स टी आएगा इधर राइट हैंड साइड में, तो एक्स टी की वैल्यू सिक्स हंड्रेड पुट कर लेना। फिर अगेन क्या करना, इन दोनों को सॉल्व करने के लिए एक्स की वैल्यू और पुट करना, तो टी में क्वाड्रेटिक बन जाएगी, टी की वैल्यू पुट करोगे तो एक्स की क्वाड्रेटिक बन जाएगी। तो ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन का एक तरफ का क्वेश्चन है, ठीक है। तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन आप सॉल्व करोगे तो आपको फाइनली एक्स और टी दोनों की वैल्यू मिल जाएगी। तो आपने क्या बोला, फाइंड द शेड्यूल ड्यूरेशन, मतलब टी की वैल्यू निकालनी है, तो टी का फाइनल आंसर आपको मिल जाएगा। Prove that the if line is drawn to the parallel to the one side of the triangle intersecting the another two side. अच्छा क्या बोला है, A B C, prove that the line parallel to the one side of a triangle. अच्छा ये किस रेशियो में, थेल्स थ्योरम का प्रूव है, वो प्रूव आपको करना है, ठीक है। थेल्स थ्योरम प्रूव है, बीपीटी थ्योरम वही सेम बात है, बेसिक प्रोपोर्शनलिटी थ्योरम का प्रूव है, ठीक है। ये आपका सिमिलर ट्रायंगल का क्वेश्चन है। Using the above theorem, prove that the line of the line through the point of the intersection of the diagonal of a diagonal and parallel to the base of trapezium divides the non-parallel side in the same ratio. ठीक है, करेक्ट बात है। ये, ये सेम रेशियो में डिवाइड कर रहा है, ऐसा ही क्वेश्चन अपन ने डिस्कस भी करा हुआ है क्लास में, ठीक है। Line through the point of the intersection, ठीक है, ये डायगोनल के भी इंटरसेक्शन पॉइंट है, यहाँ से पास करने वाले दोनों को सेम रेशियो में डिवाइड करता है। हाँ वो भी करेक्ट है, डायगोनल से नहीं भी पास होता तो भी सेम ही रेशियो में डिवाइड करता है, है ना। तो वो इसको भी आप प्रूव कर सकते हैं, आपका सिंपल सा क्वेश्चन है, एनसीईआरटी का क्वेश्चन ही है, ठीक है, तो आराम से आपको हो जाएगा। ये सरफेस एरिया वॉल्यूम का क्वेश्चन है। Due to the heavy flood in the state, thousand were rendered homeless. 50 school collect decidedly to pro-, provide place and the canvas of 1500 tent, ठीक है, place and the canvas for the 1500 tents, ठीक है, and share the whole expenditure equally. The lower part of the each tent is a cylindrical with the base of the this and the height of this. मतलब इसने बोला है क्या कि फ्लड की वजह से दिक्कत हो रही थी, तो कुछ स्कूलों ने मिलके अपना कैनवास, मतलब अपने टेंट बनाने की, उन्होंने बोला कि हम लोग टेंट बनाएँगे, ठीक है। तो नीचे वाला तो आपका सिलेंड्रिकल शेप है, ठीक है।
Upper part is conical with the same base, ऐसा कुछ है, ठीक है, but the height of two one metre, two point one. कहने का मतलब देखो इसकी तो 2.8 तो आपकी रेडियस है, 3.5 हाइट है, इसकी 2.1 हाइट है, रेडियस आपकी 2.8 ही है। अब बोला है कि canvas use to make the tent cost is पर then the share school set up the tent, ठीक है। चलो क्या बात हुई, इसका सरफेस एरिया निकालना है। पहले सरकमफेरेंस कितना होगा, two pi r h plus tent का पाई आर एल, एल आप निकाल सकते हो, यहाँ पे आप टिग्नो, राइट एंगल ट्रायंगल में आप प्रॉपर्टी लगा दोगे, hypotenuse square equal to perpendicular square plus base square, तो ये सॉल्व हो जाएगा। तो ये दोनों का एरिया आ जाएगा। एरिया को अपन 120 से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका एक टेंट का कॉस्ट आएगा, और ऐसे कितने टेंट है 1500, तो अगेन 1500 से मल्टीप्लाई करोगे तो टोटल टेंट का कॉस्ट आएगा, और उसमें से 50 का अगेन डिवाइड करोगे तो एक स्कूल को कितना एक्सपेंडिचर वहन करना पड़ेगा, मतलब कितना अपने को देना पड़ेगा वो आ जाएगा। तो पहले 120 से मल्टीप्लाई करोगे, फिर 1500 से, फिर 50 से डिवाइड करोगे, ठीक है, तो ऐसे हो जाएगा। अगला question, There are two identical solid cubic box of 7 centimeter from the top face of the first cube on the hemisphere of a diameter equal to the side of the cube is scooped out. This hemisphere is inverted and placed on the top of the second cube surface to form a dome. ठीक है, सिंपल सा है कुछ। क्या करा है, यहाँ ऊपर से क्यूबॉइड था ना, अंदर से अपन जैसे आइसक्रीम काटते ना वैसे एक हेमिस्फीयर अंदर से कट आउट कर दिया। तो सरफेस एरिया पे क्या इंपैक्ट पड़ा वो बताना है। तो देखो इफ सपोज हेमिस्फीयर नहीं होता तो सरफेस एरिया, वैसा ऐसा क्वेश्चन अपन ने करा हुआ है क्लास में भी, सिक्स ए स्क्वायर है सरफेस एरिया, ठीक है। अब ऊपर से वैसे कट करा मैंने, ठीक है, ऊपर से कट कर तो ये गोल गोल है, ये इतना कम हुआ तो कितना कम हुआ, पाई आर स्क्वायर। अब जब वो अंदर से कट आउट हुआ तो अंदर एक और स्पेयर फॉर्म होगा, अंदर एक और स्पेयर फॉर्म होगा, तो उसका वॉल्यूम, उसका सरफेस एरिया कितना है, तो उसका सरफेस एरिया है टू पाई आर स्क्वायर, तो प्लस टू पाई स्क्वायर, तो ये टोटल सरफेस एरिया होगा इफ स्कूप आउट करूंगा तो। और वही स्कूप दूसरे पे मैं ऊपर लगा दूं, कहने का मतलब दूसरे पे ऐसा अपन ने लगा दिया ऊपर, है ना, स्क्वायर के, आ, क्यूब के ऊपर, ठीक है। तो ये जो बना है क्यूब के ऊपर लगाने के बाद उसका जो सरफेस एरिया निकलेगा वो भी शायद सेम ही बनेगा, हाँ सेम ही बनेगा, क्योंकि क्या हुआ two pi r square, sorry a square तो था ही था, सिक्स ए स्क्वायर माइनस ऊपर अपन ने क्या कर दिया, ऐसा था ऊपर यहाँ से ढक दिया ये, तो ये कम हो गया तो पाई आर स्क्वायर कम हुआ, फिर अगेन ऊपर से ऐसा डोम बना तो उसका कितना होगा टू पाई आर स्क्वायर, बस। और वॉल्यूम कितना होगा, तो पहले के वॉल्यूम में तो क्या होगा, टोटल वॉल्यूम होता है ए क्यूब माइनस हेमिस्फीयर का वॉल्यूम, दूसरे में ए क्यूब प्लस हेमिस्फीयर का वॉल्यूम, ठीक है। तो वॉल्यूम में ऐड हो जाएगा, एक में, एक में सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, सरफेस एरिया दोनों का सेम रहेगा, है ना, तो रेशियो इक्वल ही रहेगा। या बहुत आसान सा क्वेश्चन है, सिंपल सा, ये स्टैट्स का क्वेश्चन है। ऐसा ही सेम क्वेश्चन अपन एफ वन और एफ टू लेके शायद सॉल्व करा हुआ है, तो आप क्लास नोट देख लेना, आसान सा क्वेश्चन है, इजीली बन जाएगा मीडियन निकालने का, ठीक है। इफ कोई ऐसा मैं बोल रहा हूँ कि क्लास नोट्स में आपको नहीं मिले तो मेरे को ग्रुप जो हमारा टेलीग्राम चैनल है वहाँ पे आप डिस-, अ, क्वेश्चन डालिए, है ना, भेज देना, तो मैं वहाँ आपके साथ डिस्कस कर लूँगा इफ कोई दिक्कत होगी तो, ठीक है। या सेक्शन ई में क्वेश्चन है, फोर मार्क्स के आसान से क्वेश्चन होंगे इसमें भी अगेन, ठीक है। Craft and for the floor pattern वैटर्न देखा है क्या है, what the line length of the line segment point B और डी। अच्छा, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का प्रॉब्लम हो गया सिंपल सा, बी का है, बी ये रहा, डी ये रहा, दोनों के कोऑर्डिनेट निकालो और डिस्टेंस निकाल दो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। दोनों के कोऑर्डिनेट निकाल सकते हो इस डायग्राम को देख के। The centre Z of the figure will be the point of the intersection of the diagonal of a quadrilateral. अच्छा, क्वाड्रिलेटरल कौन सा है, W X W X W X A W X O P, W X O कहाँ है यहाँ पे, अच्छा ये रहा डब्ल्यू एक्स ओ पी, इस क्वाड्रिलेटरल के डायगोनल का इंटरसेक्शन पॉइंट है। अब ये जब क्वाड्रिलेटरल देखोगे तो आपका एक रेक्टेंगल है, ठीक है। क्वाड्रिलेटरल क्या है, रेक्टेंगल है, ठीक है। क्वाड्रिलेटरल रेक्टेंगल है तो इसका जो डायगोनल के इंटरसेक्शन होंगे, ठीक है, डायगोनल के इंटरसेक्शन होगा वो P और X का क्या होगा, मिड पॉइंट होगा, है ना, या फिर O और W का मिड पॉइंट होगा। तो आपको करना क्या है, अल्टीमेटली P और X का मिड पॉइंट निकालना है या W और O का मिड पॉइंट। कहने का मतलब ये है कि ये जो आपका रेक्टेंगल बना है इसका इंटरसेक्शन पॉइंट कौन है, Z। ये Z बताओ क्या होगा, तो Z तो सिंपल सा है ना, इन दोनों का मिड पॉइंट होता है, तो इन दोनों का मिड पॉइंट ये या इन दोनों का मिड पॉइंट। ऐसा क्वेश्चन अपन ने जो स्टार्टिंग में कर रहा था पैरेललोग्राम का, वैसा ही क्वेश्चन है। अगला question, what is the coordinates of the point on y axis equidistance from G and A and G. A और G कहाँ है, A और G, A ये रहा, G कहाँ है, ये रहा।
तो बस सिंपल सा है, इन दोनों का पॉइंट आपको पता है। वाई एक्सिस पे कोई पॉइंट पूछा है तो वाई एक्सिस पे कोई पॉइंट क्या मानोगे, जीरो कॉमा वाई मानोगे। बस दोनों की डिस्टेंस इक्वल कर दो, वाई की वैल्यू आपको मिल जाएगी, ठीक है। तो जीरो कॉमा वाई मान लो और उसकी आप क्या करो, ए, ए से और जी से डिस्टेंस इक्वल कर दो तो इक्वी डिस्टेंस वाला निकलेगा, ठीक है। Again trapezium A G F H, A F G H, A F, A F G H, इसका एरिया निकालना है। तो सिंपल सा है, है ना। तो आप काम एक कर सकते हो, एक तो या तो ये पहले रेक्टेंगल का निकाल दो सिंपल सा, है ना, कोऑर्डिनेट को यूज़ करके, या फिर इसके दो डायगोनल बना के एक इसका एरिया इसका एरिया, दो ट्रायंगल का एरिया ऐड कर दो, या फिर सिंगल ज्योमेट्री से निकालोगे ना तो ये ट्रायंगल में देखो तो ये डिस्टेंस कितनी है टू और ये डिस्टेंस कितनी है टू, तो एरिया कितना हो गया one by two into two into two, यानी टू एरिया होगा। सेम एरिया टू इसका होगा। ये आपका रेक्टेंगल है तो रेक्टेंगल की ये हाइट थ्री है और सॉरी टू है और ये डिस्टेंस कितनी है three, two into three six हो जाएगा, six plus two plus two यानी एट एरिया हो जाएगा। तो वैसे भी आप निकाल सकते हो। ये क्या है अगला, the school auditorium was the constructed to accommodate at least 1500 people. Chair are placed in the concentric circular arrangement in such a way that the each succeeding circular row of 10 seat more than, अच्छा ये आ गया, बोला गया इसमें आपकी जो भी रो एक्स है तो अगले वाले में कितनी होगी, टेन प्लस एक्स होगी। एपी का क्वेश्चन हो गया। अगले वाले में ten plus ten plus x, मतलब पुराने वाले से टेन ज़्यादा, ठीक है। पहले में इसने बोला है कि थर्टी रोज है, पहले में कितना है थर्टी, सॉरी थर्टी जन सीट है, दूसरे में कितना होगा टेन ज़्यादा फोर्टी, अगले वाले में फिफ्टी, सो ऑन। तो बोला टेंथ रो में कितना होगा, तो मतलब ये एपी बन गई जिसका ए टेन निकालना है, टेंथ टर्म निकालना है। सिंपल पहला टर्म पता है, डी पता है, ठीक है। For fifteen hundred seat at how many rows are needed, need to there. तो देखो मतलब कहने का मतलब मैं बोल देता हूँ सपोज एन टर्म है, तो इसने बोला है कि एस एन की वैल्यू फिफ्टीन हंड्रेड है, तो एन बताओ, सिंपल सा क्वेश्चन है। तो एस एन का फॉर्मूला लगाओ, N by two bracket two A plus N minus one into D equal to fifteen hundred, वहां से आप एन निकाल सकते हो। बस सिंपल सा क्वेश्चन दोनों ही। If fifteen hundred seat to be arrange in the auditorium, how many seats are still left be put after tenth row. अच्छा टेंथ रो के बाद कितनी सीट बचेगी, ठीक है। तो आप क्या करो, फिफ्टीन हंड्रेड टोटल बोला है, तो आप क्या करो एस टेन निकालो, एस टेन निकाल दिया तो एस टेन की वैल्यू आ गई, टेंथ रो तक इतनी सीट होगी, उसको फिफ्टीन हंड्रेड में से माइनस कर दो तो जितनी बच जाएगी बस। If there were a seventeenth row in the auditorium then the how many seats will be in the middle row. ये बोला कि सेवनटीन्थ रो है आपके ऑडिटोरियम में, तो मिडल रो में कितना होगा। तो देखो सेवनटीन्थ है तो मिडल पे आपका होगा नाइन्थ रो, तो नाइन्थ रो में नंबर ऑफ सीट्स बताना है, तो ए नाइन बताना है, तो ए नाइन भी आप निकाल सकते हो यहाँ थर्ड क्वेश्चन। तो सब क्वेश्चन हो जाएगा। मैं जब कब से ही बोल रहा हूँ एपी का प्रॉब्लम नहीं था, एपी का नहीं आया था, तो ये एपी का एक प्रॉब्लम दिया है इन्होंने, बहुत अच्छा प्रॉब्लम है, ठीक है। एक अभी वो नहीं आया है, हाइट एंड डिस्टेंस की कोई प्रॉब्लम नहीं मिली अपने को। अच्छा ये हाइट एंड डिस्टेंस की आ गई, चलो चलो ये हाइट एंड डिस्टेंस की एक प्रॉब्लम। ये देखो हाइट एंड डिस्टेंस का क्वेश्चन क्या बोला, we have a seen the aeroplane flying in the sky, not thought of how they actually reach the correct destination. ATC traffic, मतलब जो अपनी जो ट्रैफिक पुलिस होती है ना, वैसे एटीसी होती है, एयर ट्रैफिक कंट्रोल, इस सर्विस प्रोवाइडर तो बेस्ड, ठीक है। Given instance ATC find that the angle of the elevation of the plane aeroplane from a point on the ground is 60 degree after, मतलब ये बोला है यहाँ से एंगल ऑफ एलिवेशन 60 डिग्री था, ठीक है, बस यहाँ पे फ्लाइट का इसने बोला है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। उसके बाद क्या बोला है, after the flight of 30 second he observe that the angle of elevation change is 30 degree, 30 degree पे चेंज हो गया angle of elevation. The height of plane remain constantly 300 root three, ठीक है। Above information draw the net label figure to the show the situation diagram diagrammatically, तो ये अपना डायग्रामेटिकली हो गया, ठीक है। What is the distance travel by plane in 30 second, ठीक है। तो अपन स्पीड मान लेते हैं एक्स, एक्स किलोमीटर पर आवर या मीटर पर सेकेंड मान लेते हैं। तो ये 30 सेकेंड में यहाँ से यहाँ तक चला, तो एक्स स्पीड है तो 30 सेकेंड में कितना चलेगा, थर्टी एक्स बस। और ये डिस्टेंस भी कितनी थी, थ्री हंड्रेड रूट थ्री थी, तो ये थ्री हंड्रेड रूट थ्री, ये थर्टी डिग्री, तो ये वैल्यू y मान लेता हूँ। तो इस ट्राइंगल में आप ट्रिग्नोमेट्री लगाओगे तो y की वैल्यू मिल जाएगी, इस ट्राइंगल में ट्रिग्नोमेट्री में ल-, लगाओगे तो x की वैल्यू मिल जाएगी। कैसे, y की वैल्यू पुट कर दोगे जो आएगा जो, फिर ये बन जाएगा three hundred root three upon y plus thirty x equal to something ten thirty, तो y की वैल्यू मिल गई तो यहाँ से x मिल जाएगा, x मिल गया। तो अब पूछा है कि डिस्टेंस कितनी ट्रेवल होगी थर्टी डिस्टेंस, थर्टी सेकंड में, तो थर्टी इंटू एक्स हो जाएगा बस। Keep the height constant during the above flight, the observe that the after This second the angle of elevation change to the how much distance travel this duration. Same है, यहाँ पे टाइम चेंज हो गया, मतलब थर्टी एक्स की जगह ये क्या आ जाएगा, दिस इंटू एक्स आ जाएगा, और ये 45 डिग्री हो जाएगा, और ये हाइट आपकी चेंज, अच्छा हाइट वही रहेगी ना, हाइट वही है, 45 डिग्री है, ये डिस्टेंस आ जाएगी, तो एक्स की वैल्यू इसमें निकाल देना, वो भी निकल जाएगा। अच्छा ये स्पीड, स्पीड तो अपन ने निकाल ही दी, किलोमीटर पर आवर में निकालना, मीटर पर सेकंड है तो मीटर को किलोमीटर में बदलना, आवर को सेकंड में बदलना है ना। आसान सा प्रॉब्लम है। वैसे देखो ये जो केस स्टडी वाली प्रॉब्लम है ना, वैसे दिखने में भारी भरकम होता है ना, डायग्राम को थोड़ा सा ऑब्जर्व, ये वाला जैसे डायग्राम यूज ही नहीं आया, पिछले वाले में अच्छा खासा यूज आया था, तो बहुत आसान सा क्वेश्चन होता है केस स्टडी का, इतना लोड लेने की जरूरत नहीं, आसानी से इजीली क्वेश्चन बन सकता है। क्लियर है? तो ये कंप्लीट अपना पेपर था, जहाँ तक मेरे को लगा मैंने अच्छे से डिस्कस डिस्कस तो देखो पूरा कंप्लीट सॉल्व करता मैं सपोज ये, तो बहुत टाइम भी वेस्ट होता और आपको होता मे बी आपके यूजफुल भी नहीं होता, बट जो जो मेन मेन पॉइंट्स है मैं आपको बताने की ट्राई करिए, ठीक है। फिर भी आपका कोई डाउट रह जाता तो हमारे टेलीग्राम चैनल पे जुड़िए, वहाँ पे आप अपना डाउट भेज देना, सर ये वाला क्वेश्चन मेरे को समझ में नहीं आया तो दोबारा बता दूंगा, ठीक है डियर। और कोई भी डाउट हो, इसके अलावा भी डाउट हो तो वहाँ पे भी आप शेयर कर सकते हो। बाकी आपको स्टडी मटेरियल कंप्लीट आपको प्रोवाइड है हमारे चैनल पे, प्लेलिस्ट में जाके हर एक सब्जेक्ट का आप देख सकते हो आराम से, हर एक चैप्टर आपको मिल जाएगा, अलग-अलग प्लेलिस्ट बना हुआ, ठीक है डियर। तो उम्मीद करता हूँ ये आपको सेशन थोड़ा सा बढ़िया लगा होगा जो अपन ने डिस्कस करा है, ठीक है। तो मिलते हैं अपन नेक्स्ट वीडियो में। अ, ये तो स्टैंडर्ड का था, बेसिक का भी मैं वीडियो लेके आऊँगा, ठीक है। Thank you so much.